हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके सामने एक नई वीडियो लेके आए हैं और यह वीडियो बेसिकली आपके कमेंट पे आपके कमेंट पे चलेगी। इस वीडियोस में पहले मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि यह वीडियो बेसिकली आपके कमेंट से रिलेटेड और आपके जितने भी कमेंट हैं उस पर हम बात करेंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले उन सभी हमारे भाइयों और बहनों को बहुत बहुत बधाई जिन्होंने आए हुए LT Grade के परिणाम में अपने एक सीट को पक्का किया है। और उनको हम यह भी कहना चाहते हैं कि भविष्य में आपको जो भी कंधे पे जिम्मेदारियां दी जाएंगी आप उसको सही से निभाएं। आइए आपके दो तीन जो बहुत ज़्यादा कमेंट आए हैं उस पर हम बात करते हैं। देखिए, अब कमेंट इतने ज़्यादा मुझे आते हैं क्योंकि सब्सक्राइबर बढ़ने के साथ साथ कमेंट भी बहुत ज़्यादा आने लगे हैं। तो बेसिकली मैं चाहता हूं कि सारे कमेंट के रिप्लाई दे दूं। पहले कुछ कम कमेंट आते थे जिसके रिप्लाई मैं आसानी से दे पाता था, अब इतने ज़्यादा कमेंट है कि मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूं एक एक दो दो घंटे देने के बाद भी। और इसीलिए मैं सोचता हूं सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन पूछे गए उन्हीं कमेंटों पर एक वीडियो बना के आपके सामने ला सकूँ। हमारे जो टॉप मोस्ट कमेंट है कि LT Grade के रिजल्ट आने शुरू हो गए हैं, तो पहले तो आते थे कब आएंगे, सब्जेक्ट वाइज रिजल्ट कब आएंगे पूछ रहे हैं। और दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट है कटअप कितनी जाएगी, इस पर बहुत ज़्यादा कमेंट हमें मिल रहे हैं। और तीसरा वैकेंसी जिनका हुआ है और जिनका नहीं भी हुआ उनके लिए बताना चाहूँगा कि जो LT Grade की वैकेंसी वो आएगी जब क्यों भविष्य में ज़रूर आएगी, क्योंकि ऐसा पद है जो आते ही रहते हैं, जो लोग रिटायर होते हैं। इस पर भी आपको कंप्लीट कंप्लीट एनालिसिस दूंगा कि वैकेंसी आएगी कहाँ से, मुझे यह सूत्र के माध्यम से पता चला कि वैकेंसी आएगी कि नहीं आएगी। इस पर भी हम पूरा डिस्कशन करेंगे कि कटअप कितनी जाएगी सब्जेक्टों की और क्या है न्यू नोटिफिकेशन की डेट क्या हो सकती है, इस पर हम ज़्यादा ज़्यादा बात करेंगे। आइए सबसे पहले बात करते हैं जो आई हुए रिजल्ट उसके संदर्भ में। और जैसा कि मैं आपको बता दूं, जो LT Grade का रिजल्ट है वह तो आना ही शुरू हो गया। बेसिकली जो दो सब्जेक्ट हैं अगले शुक्रवार को आए थे, कृषि के और संगीत बालक वर्ग के, और लेकिन इस शुक्रवार को महिला बालक वर्ग और महिला बालक वर्ग के जो रिजल्ट आए हैं, बालक वर्ग में गृह विज्ञान के आए हैं, गृह विज्ञान के, और इसके अलावा संगीत में संगीत में फीमेल के रिजल्ट आया। और इसमें इन्होंने आयोग ने पूरी तरह से निष्पक्ष देते हुए रिजल्ट को घोषित किया है। जैसा कि हम आपको देख लीजिए, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने शुक्रवार को LT Grade भर्ती परीक्षा के दो विषयों का परिणाम घोषित कर दिए, जिसमें संगीत महिला शाखा के सात पद और गृह विज्ञान शाखा के एक पद शामिल है। गृह विज्ञान विषय के कोई योग्य अभ्यर्थी न मिलने के कारण पद खाली रह गया। इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिए, क्योंकि मैं न्यू नोटिफिकेशन पर कैसे बात कर रहा हूँ कि न्यू नोटिफिकेशन क्यों आएगा, नोटिफिकेशन क्यों आएगा, इस चीज़ को मैं इसलिए बोल रहा हूँ, यहाँ पे आपको मैं कंप्लीट एनालिसिस दूंगा, क्योंकि जो हमारे सचिव महोदय हैं, आयोग के सचिव जगदीश के अनुसार रिक्त रह गए पद को आयोग ने अग्रगणित किए जाने की संस्तुति की है। संस्तुति यानी एक इस पद पर भर्ती के लिए दोबारा विज्ञापन निकाला जाएगा, यानी न्यू नोटिफिकेशन में यह पद ऐड हो जाएगा और विज्ञापन जो है आपका निकाला जाएगा। इस पॉइंट को मैं बेसिकली आपको हाईलाइटेड कर रहा हूँ कि देखिए दोबारा विज्ञापन निकाला जाएगा, यानी जो मैं अगर कहूँ कि जो यह LT Grade का वैकेंसी है, LT Grade की वैकेंसी के लिए जो भी पहले, इससे पहले भी जो न्यूज़ की गई, यह पहले मेरिट बेस्ड होती थी, मेरिट पे नियुक्तियाँ की जाती थी, लेकिन अब इसमें एग्ज़ाम हो गया है। जब मेरिट पे होती थी तो यार हर दो साल पे या तीन साल पे ये वैकेंसी होती थी, लेकिन एग्ज़ाम बेस पे होने की वजह से आप समझ लीजिए कि 2017 या 18 वैकेंसी है तो आपको 2020 में एक वैकेंसी देखने को मिल सकती है LT Grade की। यह जो है अगर हम कहें इसे कि न्यू वैकेंसी की डेट अगर बता दें तो 2020 में LT Grade की वैकेंसी आने के चांसेस हैं। अगर हम कटअप पे बात करेंगे, बहुत सारे बल्क में मैं यूँ कहूँ बहुत ज़्यादा लोग कटअप को लेकर एक्साइटेड रहते हैं कि LT की कटअप क्या जाएगी। तो कटअप जाने से पहले आपको जो दो तीन विषयों के रिजल्ट घोषित हुए हैं इनके कटअप पता हों कि क्या निगेटिव मार्किंग में इनका क्या स्कोप रहा, कितनी सीटों में कितने लड़कों का सिलेक्शन हुआ, तो कटअप क्या गई। क्योंकि अभी कुछ दिनों पहले पीसीएस का रिजल्ट भी आया जिसमें कटअप बहुत ही अनएक्सपेक्टेड रही। ठीक, तो पीसीएस का रिजल्ट आया अनएक्सपेक्टेड रही, कटअप लगभग 93 प्लस चला गया, लोगों का अनुमान कितने से पचासी, सबके धरे के धरे रह गए। लेकिन LT Grade में, LT Grade की अगर बात करें हम तो LT Grade की बात करें तो LT Grade में कटअप जो है हमारा <clears throat> मिनिमम रहने की उम्मीद क्यों है, क्योंकि सीटों की संख्या लगभग ग्यारह हज़ार के लगभग है सीटों की संख्या, तो इसमें कटअप जो है ना ही ज़्यादा हाई जाएगा और ना ही लो, एवरेज कटअप रहने की उम्मीद है, एवरेज कटअप रहने की कहा जा सकता है, एवरेज कटअप रहेगी। तो यह हो गया कटअप के लिए। और न्यू न्यू नोटिफिकेशन भी आने के पूरे चांस है, क्योंकि जो सीटें हर साल खाली जाएंगी सरकार पूरे उसे भरने के पक्ष में है और यह हमें देखने को मिल सकता है। आप लोग इसी राय में, इसी धुन में से तैयारी करते रहें, क्योंकि एक बार तैयारी ब्रेक होने के बाद तैयारी पुनः हो नहीं पाती है। ठीक, तो ऐसे ही वीडियो हम आपके सामने लाते रहेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर वीडियो लगी हो, अगर आपकी कोई क्वेरी हो, कोई कमेंट हो तो हमारे नीचे बॉक्स में कमेंट करिए। हमारा भरसक पूरा प्रयास रहेगा कि आपके सारे क्वेश्चन के जवाब हम दे पाएँ। और आप लोग ऐसे ही तैयारी करते रहिए, आपको जल्द ही नई वैकेंसी देखने को मिल सकती है।